जमू कश्मीर और पाक से सटी सीमा होगी सुरक्षित और अब घाटी में आतंकबादियों से लड़ते हुए किसी सिपाही की नहीं जाएगी जान भारत की कोई भी बेटी अब अपने भाई को नहीं खोएगी किसी भी मा का बेटा उससे रूट कर दूर नहीं जाएगा किसी बच्चे के सिर्थ से उसके पिता का साया नहीं हटेगा और किसी भी लड़की की मांग अब नहीं उजडेगी क्योंकि अब भारत्य सेना में रोबो आ गया है आतंकियों का शिकार करते हुए आर्मी का जवान नहीं मरेगा अब मरेगा तो सिर्फ और सिर्फ आतंकी अब घाटी से कोई भी खबर गोलीबारी की नहीं आईगी क्योंकि सेना को मिली छूट ने काफी हद तक आतंकियों के नेटवर्क को खत्म कर दिया है और अब छिटपुट घटनाए हो रही है क्योंकि पाकिस्तान से भी आतंकी भारत्य सीमा में घुस नहीं पा रहे है क्योंकि सेना मुस्तैथ है और जो लक्षमन रेखा पार कर रहे हैं वो सीधे आसमान में पहुँच रहे है अब इसी कड़ी में आतंकियों से निपटने के लिए भारत्य सेना रोबो आर्मी उतारने वाली है भारत्य सेना द्वारा तयार किये गए ये रोबो आतंकियों के ठिकाने पे अंदर भुस कर नहीं उनकी स्थिती का पता लगाएंगे बलकि उन्हें खत्म करने में भी सक्षम होंगे सेना के लिए तयार किये गए रोबो आर्मी आतंक प्रभावित इलाकों और नकसली इलाकों में सेना की काफी मदद करेंगे और भारत्य सेना इस कदम से हाइटेक भी बनेगी इतना ही नहीं पाक आर्मी जो रोज सीस्वार करती रहती है उसके मनसूबों को मिट्टी में मिलाने के लिए रोबो काफी मददगार साबित होंगे भारत्य थल सेना को आधुनिक बनाने की दुशा में रक्षा मंत्राले का ये बढ़ाया गया कदम काफी सराहनी है इस पहले चरण में रक्षा मंत्राले 400 रोबों खरीदेगी और इसे जल से जल से जल सेना को दिया जाएगा जिससे जल्दी काम को आगे बढ़ाया जा सके ये रोबों सेना की 25 साल तक मदद करते रहेंगे रक्षा मंत्राले और सेना का मानना है कि रोबों की तैनाती सबसे पहले आतंक प्रभावित शेत्रों जैसे जमू कश्मीर पूर्वोत्तर में तैनात के जाएगे ये रोबों आतंक वादी अभियान में होने वाले नुकसान से भी सेना को बचाएगे तो अब आप समझ सकते हैं कि भारतिय सेनात क्या करने वाली और पाकस्तान के पालतू आतंकियों का अब क्या होगा